नमस्कार, मैं शिवेंद्र मिश्र। मित्रों, शरीर में पेट का क्या महत्व है, ये किसी को बताने की आवश्यकता नहीं। अगर पेट न हो, शरीर से अगर पेट को हटा लिया जाए तो एक तरह से शरीर में कुछ बचेगा नहीं, क्योंकि सारा पोषण शरीर को पेट से ही मिलता है। ठीक इसी तरह वास्तु में पूरे वास्तु का पोषण करने वाला स्थान रसोई है। जी हाँ मित्रों, आज का हमारा विषय है, आज हम बात करेंगे वास्तु में रसोई के ऊपर कि Vastushastra में रसोई का क्या महत्व है, रसोई किस दिशा में होनी चाहिए तो शुभ है, रसोई किस दिशा में बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। साथ में अगर रसोई का वास्तु गड़बड़ है तो क्या हम इंटरनल वास्तु में इंटरचेंज करके, कुछ हेर फेर करके क्या हम रसोई के अच्छे लाभ, अच्छे फायदे पा सकते हैं। तो मित्रों, बात करते हैं हम आज अपने इसी विषय पे। तो शुरुआत करते हैं मित्रों रसोई के महत्व को लेकर के रसोई का क्या महत्व है जीवन में। किसी भी स्त्री के जीवन में मित्रों रसोई का तो बहुत बड़ा महत्व होता है, क्योंकि एक स्त्री के जीवन का लगभग एक चौथाई भाग, यानी अगर 100 साल का हम जीवन मान लें तो लगभग 25 साल रसोई में बीत जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि इस रसोई का कितना ज़्यादा महत्व है और कितना ज़्यादा प्रभाव है हमारे जीवन पे, खास तौर से स्त्रियों के जीवन में। तो रसोई मित्रों एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान होता है किसी भी वास्तु में। तो जैसे शरीर में पेट का स्थान है, वैसे ही वास्तु में रसोई का स्थान है। ये जो रसोई का स्थान होता है ये पूरे वास्तु को पोषण देता है। अगर आपकी रसोई सही दिशा में है, सही वास्तु है रसोई का, सारे शुभ तत्व जो होने चाहिए एक आदर्श रसोई में, वो सारी चीज़ें हैं, तो निश्चित रूप से मान लीजिए कि उस परिवार में, उस जगह में या उस रसोई से निकला हुआ खाना खाने वाला व्यक्ति कभी भी रोगी नहीं होगा, उसके जीवन में आरोग्य रहेगा, कभी कुपोषण का शिकार नहीं होगा। अगर कोई रोगी हो मित्रों, जिसके शरीर में खाना ठीक से न पचता हो, अपच की समस्या हो, अजीर्ण की समस्या हो, भूख न लगती हो, तो उसको अगर आग्नेय कोण में बनी हुई रसोई का खाना खिलाया जाए प्रतिदिन, तो निश्चित मान लीजिए कि उसके जीवन में एक चमत्कारी लाभ होगा और उसका स्वास्थ्य निरंतर सुधरता जाएगा बिना किसी दवा के, केवल खाने मात्र से। क्योंकि भारतीय शास्त्र में कहा गया कि अन्नम परमौषधम, अन्न ही सबसे बड़ी औषधि होता है। अगर आप सही तरीके से सही समय पर सही वस्तु को ग्रहण कर रहे हैं तो आपको जीवन में कभी किसी दवा की, कभी किसी औषधि की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि वो अन्न ही औषधि के रूप में आपके शरीर में काम करेगा। इसके अलावा जैसा खाए अन्न वैसा होए मन, ये तो लोक प्रसिद्ध कहावत है।
तो अगर अन्न अच्छा होगा, शरीर में पचेगा, शरीर में पोषण पैदा करेगा, तो निश्चित रूप से आपका मन मजबूत होगा, आपका मन शुद्ध और पवित्र होगा। और शुद्ध और पवित्र मन होगा तो ही आप जीवन में उन्नति कर पाएंगे। पापी व्यक्ति कभी जीवन में उन्नति नहीं करता, क्योंकि उसका मन अपवित्र होता है। तो मित्रों, ये हमारे जीवन में रसोई का महत्व है। इसके अतिरिक्त रसोई में माँ अन्नपूर्णा का निवास होता है। तो जिसके घर में रसोई शुद्ध अवस्था में है, रसोई का वास्तु शुद्ध है, तो उसके घर में कभी भी किसी प्रकार की कमी नहीं होती है और दरिद्रता ऐसे लोगों के घर में फटक भी नहीं पाती। तो मित्रों, आइए हम लोग देख लेते हैं कि रसोई का शुभ वास्तु किस तरह से होना चाहिए। तो रसोई की जो दिशा है मित्रों, वो है आग्नेय कोण, यानी दक्षिण पूर्व दिशा, दक्षिण और पूर्व दिशा के बीच का कोना, उसे आग्नेय कोण कहते हैं। ये स्थान अग्नि का स्थान है और जो हमारी रसोई है वो उसमें भी अग्नि का ही निवास है। तो अग्नि को अग्नि की जगह पर रखने पर निश्चित रूप से शुभता बढ़ती है। तो मित्रों, यह आग्नेय कोण ही रसोई के लिए सबसे आदर्श और सबसे शुद्ध स्थान माना जाता है Vastushastra में। तो अगर आपकी रसोई आग्नेय कोण में बनी है तो निश्चित रूप से मान लीजिए कि घर में हमेशा सुख समृद्धि रहेगी, कभी रोगी आदमी व्यक्ति नहीं होगा, कभी भी उसके घर में दरिद्रता नहीं आएगी, कभी किसी वस्तु की उसको कमी नहीं पड़ेगी जीवन में। तो ये तो मित्रों आदर्श स्थिति के बारे में हमने बात किया कि आग्नेय कोण एकदम आदर्श स्थिति होती है रसोई के लिए, लेकिन सब जगह वैसा संभव नहीं हो पाता, क्योंकि कहीं-कहीं पे या प्रायः प्लॉट इस स्थिति में होते हैं कि आग्नेय कोण में आप रसोई का निर्माण कर ही नहीं सकते, या मकान पहले से बना बनाया है तो वहाँ पे सब व्यवस्थाएं पहले से ही बनी हुई हैं, तो अब वहाँ पे किस प्रकार से उसमें बदलाव किया जाए। लेकिन मित्रों, अगर आपके पास ज़रा से भी सुविधा उपलब्ध है कि आप चेंज कर सकते हैं या फेरबदल कर सकते हैं, तो निश्चित रूप से अग्नि कोण में ही रसोई का निर्माण करवाना चाहिए। अगर संभव नहीं है तो कम से कम उत्तर दिशा और ईशान कोण, यानी उत्तर पूर्व दिशा, उत्तर दिशा और पूर्व दिशा के बीच का कोना, यानी ईशान कोण और उत्तर दिशा, इन दोनों दिशाओं को तो निश्चित रूप से छोड़ ही देना चाहिए। इन दोनों दिशाओं में कभी भी किसी भी कीमत पर रसोई का निर्माण नहीं करना चाहिए। अगर इन दिशाओं में अगर आप निर्माण करते हैं रसोई का, तो निश्चित रूप से मान लीजिए कि घर में निरंतर कलह बनी रहेगी, दरिद्रता का निवास हो जाएगा घर में और आप दुर्भाग्यशाली हो जाएंगे, दुर्भाग्य आपके पीछे लग जाएगा। तो ये काम भूल कर भी आपको नहीं करना है कभी भी। अगर आपका किचन ईशान कोण या उत्तर दिशा में है तो उसको तत्काल किसी दूसरी जगह पे शिफ्ट कर दें, किसी भी अन्य दिशा में शिफ्ट कर दें, लेकिन उत्तर दिशा और ईशान कोण तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए।
इसके अलावा वायव्य दिशा में सुझाव मिलता है बहुत से जगहों पे कि वायव्य दिशा में भी रसोई का निर्माण किया जा सकता है। वायव्य दिशा यानी आपकी उत्तर पश्चिम दिशा, यानी उत्तर और पश्चिम दिशा के बीच का कोना। लेकिन वायव्य दिशा में रसोई निर्माण करने का एक सबसे बड़ा आ, कह सकते हैं दुष्प्रभाव यह होता है कि वायव्य कोण में बनी हुई रसोई में जो खाना बनता है उस खाने से गैस की समस्या बहुत अधिक हो जाती है। तो जिनको गैस्ट्रिक की समस्या हो, आर्थराइटिस की समस्या हो, शरीर में या जोड़ों में दर्द की समस्या हो या किसी भी प्रकार की वात की समस्या हो, शरीर में दर्द बना रहता हो, तो उनको किसी भी कीमत पे इस तरह का खाना नहीं खाना चाहिए, नहीं शरीर में वात संबंधी समस्या और भी अधिक प्रबल हो जाती है। तो मित्रों, अभी तक हमने ये देखा कि हम किस दिशा में रसोई का निर्माण कर सकते हैं और किस दिशा में नहीं कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त जो दिशाएं बचती हैं, अगर उन दिशाओं में आपके रसोई का निर्माण हो चुका है, रसोई का वास्तु खराब है आपकी, तो स्त्रियां निरंतर बीमार रहती हैं, घर में कलह बनी रहती है, बच्चों पे भी बड़ी समस्याएं आती हैं, बच्चों का स्वास्थ्य प्रायः खराब रहता है। उसमें भी अगर दूसरे नंबर की संतान है, अगर आपके दो संतानें हैं या दो से अधिक संतानें हैं, तो उसमें जो दूसरे नंबर की संतान है उसको विशेष रूप से समस्या बनी रहती है। तो हमें यह देखना चाहिए कि कम से कम ईशान कोण और उत्तर दिशा तो बिल्कुल भी छोड़ दें। अग्निकोण अगर मिल सके तो बहुत उत्तम है, नहीं तो अगर किसी भी और दिशा में अगर आपकी रसोई बनी है तो आप इंटरनल वास्तु में चेंज करके शुभ प्रभाव पा सकते हैं। पहला नंबर तो ये मान लीजिए कि रसोई में चूल्हे को हमेशा आग्नेय कोण में ही रखना चाहिए। चूल्हे को आग्नेय कोण में रखने से जो रसोई का अशुभ फल मिल रहा था अभी हमें, वो हमें रसोई का शुभ फल मिलने लगेगा, अशुभ फल में कमी हो जाएगी। तो चूल्हे अगर हमारे किसी और दिशा में रखा हुआ है तो चूल्हे को उठा के आग्नेय कोण में रख दें, यानी दक्षिण पूर्व दिशा में रख दें। तो ये तो हमारा पहला उपाय हो गया कि हमने चूल्हे को उठा के आग्नेय कोण में कर दिया, एक शुभत्व तो हमें ये मिला। दूसरा काम ये करें कि कभी भी चूल्हे के पास पानी के भंडारण की व्यवस्था नहीं करनी चाहिए, यानी आग्नेय कोण में कभी भी पानी स्टोर नहीं करना चाहिए, या चूल्हे के पास में कभी भी पानी स्टोर नहीं करना चाहिए, नहीं तो घर में निरंतर कलह बनी रहती है और दरिद्रता का निवास हो जाता है। उस तरह के खाने को ऐसी जगह पर यदि खाना बनता है तो उस खाने को खाने से अजीर्ण की समस्या हो जाती है, अपच की समस्या हो जाती है। ये चीज़ हमें हमेशा ध्यान में रखनी है कि वो पानी का जो स्टोरेज है वो हमें कभी भी आग्नेय कोण में नहीं रखना है। तो अब उसको रखना कहाँ है? तो मित्रों, उसको हमें रखना है हमेशा पूर्व दिशा में या ईशान कोण में या उत्तर दिशा में। इन तीन दिशाओं में आप पानी का भंडारण कर सकते हैं।
वो आपके लिए शुभ रहेगा। तो दूसरी चीज़ हमने ये देख ली कि रसोई में पानी बहुत महत्वपूर्ण वस्तु है, क्योंकि बिना पानी के कभी रसोई का निर्माण होता नहीं है और आग के बिना भी कभी रसोई का निर्माण होता नहीं है। और ये दोनों तत्व जो हैं वो हमेशा एक दूसरे के विरोधी होते हैं। तो इनको मैनेज करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर इनमें अब अगर आपने गलती कर दी तो निश्चित रूप से मान लीजिए कि घर में निरंतर कलह बनी रहेगी, सुबह उठते ही कलह शुरू हो जाएगी। तो पानी को हमेशा हमें उत्तर दिशा में रखना है, पूर्व दिशा में रखना है या ईशान कोण में रखना है, और चूल्हे को हमेशा आग्नेय कोण में रखना है, यानी दक्षिण पूर्व दिशा में रखना है। दोनों को एक दूसरे से अलग रखना है। तो हमने दूसरा ही नियम पा लिया कि हमें पानी को अलग रखना है। तीसरा ये नियम है कि रसोई में कभी भी किसी भी कीमत पे चप्पल पहन के, जूते पहन के नहीं जाना चाहिए। मित्रों देखिए, शास्त्रों में कहा गया है अन्नो वही ब्रह्म, अन्न ही ब्रह्म है। तो उस ब्रह्म रूपी अन्न का जहाँ पे निर्माण होता है, जहाँ पे प्रादुर्भाव होता है, वो स्थान है रसोई। पुराने समय में देखिए लोग बिना नहाए रसोई में प्रवेश नहीं कर सकते थे। तो रसोई वो स्त्रियों की यज्ञशाला है, रसोई। तो जैसे हमें पूजन स्थल का या यज्ञशाला में हम ध्यान रखते हैं कि जूते चप्पल पहन के प्रवेश नहीं करते हैं, साफ सफाई रखते हैं, शुद्धता रखते हैं, पवित्रता रखते हैं, तो वैसे ही रसोई में भी हमें पवित्रता रखनी चाहिए, क्योंकि रसोई से निकला हुआ भोजन ही भगवान को भी भोग लगता है, रसोई से निकला हुआ भोजन ही लोग भी पाते हैं। तो अगर हम रसोई को ही अशुद्ध रखेंगे तो मन दूषित हो जाएगा, मन गंदा हो जाएगा, और अगर मन दूषित हो गया तो निश्चित रूप से व्यक्ति पाप कर्म ही करेगा और नीचे ही गिरेगा, उसका पता नहीं होगा, कभी उन्नति नहीं कर पाएगा। तो रसोई एक यज्ञशाला की तरह है, एक पूजन स्थल की तरह है, तो उसको हमेशा पवित्र रखें। कभी भी जूते चप्पल पहन के रसोई में प्रवेश नहीं करना चाहिए, दुर्भाग्य आता है। तो हमने तीन चीज़ें देखी। चौथी चीज़ ये है कि रसोई में कभी भी जूठे बर्तन, खाली बर्तन चूल्हे के ऊपर नहीं रखना चाहिए, या कुछ भी अशुद्ध वस्तु हमें चूल्हे पे नहीं रखना चाहिए, क्योंकि वो चूल्हा अग्नि देवता को प्रकट करने का एक माध्यम है। अगर हम उसको अपवित्र करते हैं तो एक तरह से देवताओं के प्रति निरादर होता है। और मित्रों, ये मैं बता दूं आपको कि अग्नि देवता इन अष्ट वसुओं में जो प्रधान है वो अग्नि देवता हैं। तो यदि आप अग्नि का निरादर कर रहे हैं, यदि आप अग्नि देवता का अनादर कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से मान लीजिए कि दरिद्र होने से आपको कोई नहीं रोक सकता।
अग्नि में अग्नि स्थल को, जहाँ पे अग्नि प्रज्वलित होती है, जहाँ पे अग्नि का आधान किया जाता है, उस स्थान को कभी भी अपवित्र नहीं करना चाहिए, उसमें कभी भी कूड़ा करकट नहीं डालना चाहिए, उसमें कभी भी जूठी वस्तुएं, अपवित्र वस्तुओं को नहीं रखना चाहिए। दरिद्रता आती है, दुर्भाग्य आता है, तो इन चीज़ों से हमें बचना चाहिए। अगर ये चार पॉइंट आपने अपने जीवन में बांध लिए तो निश्चित रूप से मान लीजिए कि कितना भी खराब वास्तु अगर रसोई का है तो आप उस खराब वास्तु के होने के बाद भी उस रसोई से आपको बहुत अधिक लाभ प्राप्त होगा। वो जो वास्तु की अशुभता थी वो धीरे-धीरे कम हो जाएगी। इसके अतिरिक्त आग्नेय कोण में या फिर रसोई में मंगल यंत्र या अग्नि यंत्र को स्थापित करने से वो दिशाएं शुद्ध हो जाती हैं, तो वहाँ पे बना हुआ जो वास्तु दोष होता है उनका भी निवारण हो जाता है। तो मंगल यंत्र की स्थापना आप कर सकते हैं या अग्नि यंत्र की स्थापना कर सकते हैं। तो एक हमने ये चीज़ भी देख ली मित्रों, यंत्र की स्थापना एक कठिन प्रक्रिया है, तो वो स्वयं से ना करके किसी विद्वान ब्राह्मण द्वारा विधिवत स्थापना उसकी करवानी चाहिए, तभी उसका पूर्ण लाभ मिलेगा। केवल बाजार से यंत्र लाकर टांग देने से मंत्रों यंत्र की स्थापना नहीं होती। तो मित्रों, इन उपायों को आप जरूर जीवन में अपनाएं, इनको करिए, क्योंकि ये देखिए प्रैक्टिकल विज्ञान है, मतलब व्यवहारिक विज्ञान है। अगर आप इसको जीवन में उतारेंगे नहीं, ये जो प्रयोग बताए जा रहे हैं इनको अगर आप करेंगे नहीं तो लाभ नहीं मिलेगा। और इनको करने से अगर आपको लाभ मिलता है तो आप और लोगों को भी बताएं, जिससे उनको भी अपने जीवन में लाभ मिले। और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे भारतीय प्राचीन शास्त्र की गरिमा महिमा स्थापित हो, इससे बढ़कर और क्या बात। मित्रों, इस वीडियो में हमने रसोई से संबंधित जो भी सार तत्व था वो हमने आपको बता दिया है कि क्या होना चाहिए, रसोई किधर होनी चाहिए, किस प्रकार से होनी चाहिए। अगर वास्तु खराब है तो आप क्या उपाय कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हमने आपको बताई। इनको आप करें, अपने जीवन में उतारें, देखें अपने यहाँ पे रसोई में क्या किस प्रकार की व्यवस्था है, उसको सुधारने का प्रयास करें, जिससे आपके जीवन में भी उन्नति आए, स्वास्थ्य आए, आरोग्यता प्राप्त हो और आप सदा प्रसन्न रहें। तो आज का वीडियो हमारा यहीं तक। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने कमेंट करें कि जो हम ज्ञान दे रहे हैं, जो हम ये जानकारी आपको दे रहे हैं, तो इसका किस प्रकार से आप लाभ उठा पा रहे हैं। तो इससे हमें भी प्रसन्नता होगी कि हमारे बताए हुए ज्ञान से या हमारे दिए हुई जानकारी से आपके जीवन में कुछ एक परिवर्तन हुआ, तो उससे हमें प्रसन्नता होगी। साथ ही वीडियो को शेयर करें जिससे अधिक से अधिक लोगों तक ये वीडियो पहुंचे और जैसे आप लाभ प्राप्त कर पा रहे हैं ऐसे और लोग भी इन जानकारियों से लाभ प्राप्त कर पाएँ। तो मित्रों, मिलते हैं अपने एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ जो आपका जीवन बदल दे। तब तक के लिए जय श्री राम।